हे एवरीवन, आई होप सब कुछ बढ़िया जा रहा होगा और अभी तक जो भी क्लासेस मैंने दी हैं वो सब कुछ समझ में आ रहा होगा। बाई चांस कोई भी क्वेश्चंस होता है कमेंट करके बताओ, और अगर कुछ अलग रिलेटेड क्वेश्चंस है तो आप सिंपली मेरे चैनल पे आके यहाँ पे, जैसे कि मेरा चैनल है, चैनल में आके यहाँ पे आप देखते हो कम्युनिटी टैब है, कम्युनिटी टैब में जाके यहाँ पे आप क्वेश्चंस, यहाँ पे जाके क्वेश्चन जो भी करना है आप पूछ सकते हो, जो भी क्वेश्चन पूछना है तो यहाँ पे पूछ दो। अगर चाहते हो कि मैं कमेंट में रिप्लाई करूँ तो कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा, नहीं तो सेपरेट वीडियो बना के रिप्लाई कर सकता हूँ। तो जो भी क्वेश्चन है आप कम्युनिटी टैब में आके पूछ लो। अभी बहुत कुछ लोगों ने पूछा कि ठीक है इसको सेव कैसे करते हैं, कुछ उन्होंने कमेंट किया था, और फिर इसको Render करके देखे हैं कैसे, तो ये सारी चीज़ें इस वाले वीडियो में मैं बताता हूँ। अभी और भी बहुत कुछ है सिलॉट में, तो फिलहाल मैं ये बता देता हूँ। नेक्स्ट वाले वीडियो से आगे का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। हम लोगों ने यहाँ पे ये क्लीन अप कर लिया था, ये वाला जो टेक्स्ट था यहाँ पे, यहाँ हमारा ये जो Paint है, Paint के नीचे आपका आउटपुट होना चाहिए Render करने के लिए। तो अगर ये बाई चांस आउटपुट नोड नहीं है, सिर्फ Paint है, तो आप यहाँ से नोड्स में जाके यहाँ से आउटपुट नोड अगर मिलता है यहाँ पे मिल जाएगा, सिलआउट के अंदर जाके यहाँ से डायरेक्ट ऐसे लाकर ड्रैग कर लो और कनेक्ट कर लो इस तरीके से। सॉरी मैंने गलती जगह कनेक्ट किया, यहाँ पे कनेक्ट करो। वो भी क्या होता है ये सब कुछ मैं बताऊंगा, बट धीरे धीरे बता रहा हूँ, तो अभी इतना ही जानते हैं। आउटपुट नोड ले लेना। अभी डिसाइड करना है हम लोग कहाँ पे इसको Render करने वाले हैं। तो मैं अभी डिसाइड करने वाला हूँ, ठीक है मैं यहाँ पे एक फोल्डर बना रहा हूँ, इसका नाम दे देता हूँ कुछ भी, ठीक है कुछ भी मैंने नाम दे दिया। अभी इसके अंदर मेरे को Render करना है, तो यहाँ पे जाओगे, ऊपर में यहाँ पे क्लिक करोगे, देखो इसका पाथ आ जाता है सी यूजर्स ऐसा करके। इसको राइट क्लिक करके कॉपी कर लेंगे। वापस से सिलआउट में जाते हैं, आउटपुट नोड पे डबल क्लिक करोगे तो यहाँ नोड्स का सेटिंग आ जाता है। नोड के सेटिंग पे जाओ, यहाँ पे दो तीन चीजें हैं, देखो सब यहाँ पे एक फाइल दिख रहा है, फाइल में जाके यहाँ पे ये थ्री डॉट पे क्लिक करोगे ऐसे खुल जाएगा। ऊपर में जाके या फिर यहाँ पे भी आप पेस्ट कर सकते हो, ऐसे पेस्ट करोगे तो यहाँ डायरेक्ट सेव करने का ऑप्शन आ रहा है। तो फिलहाल मैं यहाँ से कट करता हूँ, ऊपर में जाओ यहाँ पे पेस्ट कर दो तो पाथ पेस्ट हो गया। जैसे इंटर करोगे वो वाले पाथ पे आप चले जाओगे, उस वाले फोल्डर में चले गए। यहाँ पे जो भी नेम रखना है अपने सीक्वेंस का, जो भी सीक्वेंस Render होगा वो रख सकते हो। तो मैं इसका नेम रख देता हूँ टेक्स्ट क्लीन अप करके कुछ, ठीक है। तो मैंने रख दिया, यहाँ से कर दिया सेव। देखो सेव कर दिया। अब यहाँ पे देखो मैं इस वाले पोर्शन को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ क्योंकि इस पे हम काम कर रहे हैं तो अच्छे से दिखना चाहिए।
ये हमने सेव कर दिया टेक्स्ट डॉट क्लीनअप। तो यहाँ पे कैसे किस नाम से आएगा वहाँ पे शो हो रहा है, देखो text underscore cleanup dot zero one dot E X R में यहाँ पे Render होगा। अब कौन से फॉर्मेट में Render करना चाहते हो वो चूज कर सकते हो इस वाले जगह से। तो हम लोग जनरली प्रोडक्शन में ई एक्स आर में ही Render करते हैं। आप जे पी जी में भी कर सकते हो, डी पी एक्स में कर सकते हो, टिफ में कर सकते हो, जो भी, और पी एन जी में भी कर सकते हो। तो स्टैंडर्ड ई एक्स आर ही है। उसमें ई एक्स आर में क्या होता है, आप अल्फा भी साथ में Render कर सकते हो आर जी बी के साथ, इसलिए ई एक्स आर करते हैं। ये हो गया। तो ये हमारा पाथ हमने दे दिया, नेम दे दिया। नेक्स्ट चीज है, यहाँ पे तीन जी आर जी बी दिख रहा है, अल्फा दिख रहा है, डेप्थ दिख रहा है। तो ये तीनों अलग अलग चीजों के लिए होती है। आर जी बी अगर सिर्फ टिक करके अगर Render करते हो तो ये जो भी हमारा आउटपुट है ये total same to same frame render होकर चला जाएगा। अल्फा डाल देंगे तो अल्फा डालेंगे तो इसके अंदर जो हमने ब्रश स्ट्रोक लगाया था ना, उसका अल्फा भी सेम ई एक्स आर के अंदर आर जी बी के साथ में जाएगा। और डेप्थ वाला जो होता है वो हमारा स्टूडियो Paint का जो भी कुछ रहता है वो सब सेम ई एक्स आर फाइल में डाल के Render कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पे नॉर्मल वाला देखेंगे, सिर्फ आर जी बी Render. तो सिर्फ इस पे मैंने टिक कर रखा है, बस क्लिक क्या करना है, यहाँ पे देखो Render लिखा हुआ है, यहाँ पर Render क्लिक कर दो या फिर कंट्रोल आर भी प्रेस कर दो। कंट्रोल आर प्रेस करोगे तो ये Render आ जाएगा, या फिर यहाँ पर Render क्लिक करोगे तो यही सेम पोर्शन आएगा। नेक्स्ट चीजें ध्यान यहाँ देनी है, यहाँ पे चूज कर सकते हो सेलेक्टेड आउटपुट नोड और ऑल आउटपुट नोड। तो यहाँ पे कई बार बहुत सारे अलग अलग रेंडर्स करने होते हैं, तो यहाँ पे तीन चार आउटपुट नोड ले सकते हो। तीन चार आउटपुट नोड जब लोगे तो ऑल अगर कर दोगे तो ऑल करने के बाद सब आउटपुट में अलग अलग पाथ दे दो और Render करोगे ना तो सारा आउटपुट एक साथ Render हो जाएगा। ठीक है, फिलहाल हमारा एक ही है तो यहाँ ऑल भी रहे तो एक ही Render होगा, नो वरीज। वर्क रेंज में क्या होता है, जिस जो भी आपने फ्रेम रेंज सेट किया है सिर्फ उतना ही Render होगा। अगर बाई चांस मान लो आपका ऐसा होता है कई बार कि बहुत लंबा फुटेज है बट हमें काम करना है इतना ही कुछ एरिया में, तो हम लोग वर्क इन सेट कर लेते हैं कि कम फ्रेम्स, और फिर अगर पूरा एरिया पूरा फुटेज Render करना है तो यहाँ पे ऑल कर लेंगे, और सिर्फ वर्क रेंज Render करना है तो वर्क रेंज करके यहाँ से सिंपली Render पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे एक ऑप्शन है प्रीव्यू का, प्रीव्यू करेंगे तो यहाँ पे एक बॉक्स बन के Render होता हुआ दिखा कि कौन कौन सा फ्रेम Render हो रहा है। यहाँ पे मैंने टिक कर दिया, यहाँ पे सिंपली मैं कर रहा हूँ Render, तो ये देखो ये बॉक्स बना और यहाँ पे Render होता हुआ दिखेगा। अभी अपना Render हो रखा है, देखते हैं कहाँ पे Render हमने किया था। F5 करता हूँ, ठीक है, F5 से रिफ्रेश होता है तो ये देख रहे हो हमारा Render हो गया। अभी मेरा इस तरह से क्यों दिख रहा है ये मैं बताता हूँ, ठीक है। तो Render हो गया, मैं इसको प्ले करता हूँ तो ये देखो इस तरह से हमारा Render दिख रहा है। यही हमने क्लीन अप किया था।
अब यहाँ पे सवाल ये आता है कि हम लोग जब ई एक्स आर Render करेंगे ना, तो आपके सिस्टम में ऐसा कोई सॉफ्टवेयर होना चाहिए जो ई एक्स आर को प्ले कर सके। तो ई एक्स आर प्ले करने के लिए अगर कोई सॉफ्टवेयर नहीं है तो, तो सिंपली आप क्या कर सकते हो, न्यूक रख सकते हो। न्यूक जैसे ये मेरा न्यूक है, ठीक है, ये मेरा न्यूक है। मैं सिंपली क्या कर सकता हूँ, ये जो मेरा फोल्डर था ना जहाँ पे मैंने Render किया है, इसको सिंपली ऐसा उठा के यहाँ पे ला सकता हूँ। अभी देखो न्यूक में मेरा वो पूरा फुल सीक्वेंस दिखने लगा। अब यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ इनपुट, ताकि इनपुट का जो भी रेंज है वो मेरा शो हो। और मैं इसको देखो अभी हम यहाँ भी देख सकते हैं हमारा ई एक्स आर फुटेज जो हमने वहाँ से Render किया था। बाई चांस अभी न्यूक नहीं है या फिर चाहते हो कि न्यूक कौन ओपन करे, डायरेक्ट देख लेते हैं, तो उसके लिए एक सॉफ्टवेयर भी आता है, वो आप डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। गूगल पे जाओ, ठीक है, गूगल पे सर्च मारो डीजेवी व्यू, ठीक है, डीजेवी व्यू सर्च करोगे ये आ जाएगा इस तरह का पेज। यहाँ पे गिटहब तो पेजेस साइट है, वहाँ पे ये डीजेवी है, इस पर जस्ट क्लिक करो, क्लिक करोगे ऐसे आ जाओगे। अब जिनके पास अच्छा सिस्टम है वो ये वाला सिंपली डाउनलोड कर ले, कोई इशू नहीं है। जिनका सिस्टम थोड़ा लो है वो क्या कर सकते हो, ओल्ड वाला वर्जन डाउनलोड कर सकते हो। उसके लिए करना क्या होगा, डाउनलोड ऊपर में दिख रहा है, डाउनलोड पे जाओ, यहाँ पे देख रहे हो वर्जन 1.3.0, ये पुराना ये नया है। अब यहाँ पे लिनक्स के लिए भी है, मैक ओएस के लिए भी है और विंडोज़ के लिए भी है। मोस्टली सभी लोग आप विंडोज़ यूज़ कर रहे होगे तो विंडोज़ सिंपली यहाँ पे एक पे क्लिक कर दो तो ये हो जाएगा आपका, इस तरह से पेज पे आ जाएगा। अब इसको कर लेंगे डाउनलोड। यहाँ पे देख रहे हो ये ज़ीरो हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे ऐसे डाउनलोड का ऑप्शन आ गया आपका, डायरेक्ट यहाँ से डाउनलोड होने लगा। ब्राउजर में मैंने डाउनलोडर रखा है तो मेरा इस तरह से आया, ये सिंपली डाउनलोड हो जाएगा। स्टार्ट डाउनलोड मैं करता हूँ, ये हो गया है मेरा ये डाउनलोड। इस पर डबल क्लिक करके सिंपली मैं कर लूँगा इंस्टॉल। इंस्टॉल हो जाने के बाद जो भी आपका ई एक्स आर फुटेज अब होगा इस पर सिंपली आप जा सकते हो, जो भी E X R footage right click करो, ओपन विथ करके, और यहाँ पे चूज कर लो डीजेवी, ठीक है। डीजेवी जैसे ही चूज करोगे यहाँ पे आपका ये डीजेवी में प्ले होने लगा। यहाँ से आप ऐसा करके भी देख सकते हो, तो बहुत ईजी है ये, अच्छा है, काफ़ी अच्छा प्लेयर है, यूज़ कर सकते हो। आगे आने वाले वीडियोज़ में मैं बताऊंगा कि कैसे फिर ये अल्फ़ा के साथ Render करते हैं, क्यों करते हैं, वो सभी कुछ मैं बताऊंगा। और फिलहाल अभी तक हम लोग जो भी फुटेज पे वर्क कर रहे थे वो बिना डिनोइज किए हुए वर्क कर रहे थे। अभी डिनोइज क्या होता है वो मैं बताऊंगा आगे वाले वीडियोस में। फिलहाल मैं आपको दिखा देता हूँ एक सैंपल क्या होता है। जैसे कि हमारा ये वाला फुटेज है, ये देख रहे हो, इस फुटेज में आपको कुछ नॉइज जैसा दिख रहा है क्या? अगर मैं रेड चैनल में जाता हूँ या ब्लू चैनल में जाता हूँ, यहाँ देख रहे हो आर जी बी, तो ये कुछ नॉइज जैसा कुछ दिख रहा है। तो हम लोग पेंट का काम अगर करते हैं तो सबसे पहले इन, इस नॉइज को रिमूव करते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ रिमूव कर रखा है। अभी देखो मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, साफ देखो यहाँ पे नॉइज था, मैंने रिमूव कर दिया।
नॉइज था रिमूव कर दिया। तो हम लोग जो भी Paint का काम करेंगे सबसे पहला काम होता है हम लोग का नॉइज रिमूव करना। नॉइज रिमूव करने के बाद पेंटिंग कर लेते हैं, Paint करने के बाद वापस से फिर से नॉइज ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो नॉइज ऐड करेंगे, इसीलिए यहाँ पे अगर हम लोग आते हैं सिल्वर्ट में तो मैंने बोला था अल्फा ऑन करके रखने के लिए, ये जो Sequence Paint करते हैं तो अल्फा ऑन करके रखने के लिए ये इसलिए मैंने बोला था क्योंकि हम लोग जैसे डिनोइज करके Render ले आएंगे यहाँ पे, वहां पे ब्रश स्ट्रोक से Paint कर लेंगे। Paint करने के बाद अगर साथ में अल्फा ऑन रहेगा तो जब डिनोइज करने के बाद क्लीन अप करने के बाद जब वापस से उसमें नॉइज डालना होगा तो उस अल्फा का हम लोग यूज करके सिर्फ उसी एरिया पे दोबारा से नॉइज ऐड कर सकते हैं जहां पे हम लोग काम कर चुके होंगे। इसीलिए अल्फा ऑन करना जरूरी है। नहीं भी अल्फा ऑन करते हो तो उसको न्यूक में ले जाके फिर कुछ तरीके होते हैं, डिफरेंस मेथड होता है, उससे फिर अल्फा निकाल के फिर उस पर डिनोइज ऐड कर सकते हैं, वो भी एक अलग टेक्निक है, वैसा भी कर सकते हैं। बट ये ध्यान रखना, Paint हम लोग करते हैं तो सबसे पहला काम होता है डिनोइज करना, उसके बाद ही काम करते हैं उस पर। फिलहाल अभी तक मैं ऐसे ही कर रहा था, आगे वाले वीडियोस में मैं बताऊंगा कैसे डिनोइज करना होगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो मैं बताना भूल गया था पिछले क्लासेस में। तो हम लोग कोई भी फुटेज लेते हैं, उस पर काम करते हैं, तो यहाँ से हम लोग फाइल में जाके ऐसा सेव प्रोजेक्ट करके सेव कर लेते हैं। तो आप जब बहुत ज़्यादा काम कर रहे हो ना, जैसे मान लो लंबा फ्रेम्स है या कोई मान लो कम फ्रेम्स भी है, तो हर बार फाइल में जाके सेव या कंट्रोल एस मत प्रेस करना। मान लो पाँच सेकेंड, पाँच मिनट या दस मिनट या पंद्रह मिनट जो भी काम कर रहा हो ना, तो हर पंद्रह पंद्रह मिनट पे यहाँ पे फाइल में जाके सेव एज करना, ठीक है। यहाँ पे सेव एज करके यहाँ पे जो ऊपर में दिख रहा है ना we one, अब इसको वन को रिमूव करके टू कर दो, ठीक है, टू करके सेव प्रोजेक्ट कर दो। फिर दस पंद्रह मिनट बीस मिनट काम करने के बाद फिर से आओ यहाँ पे, फिर से फाइल सेव एज करके यहाँ पे टू को ऐसा करके थ्री कर दो, थ्री कर दिया ऐसे। तो ऐसे क्या होगा ना, आपके सिल्वर्ट का जो सेव फाइल है उसका अपग्रेडेड वर्जन बनता जाएगा। तो कई बार क्या होता है, सिलोट ऐसा एक सॉफ्टवेयर है जिस पर काम करते करते बीच में वो क्रैश कर जाता है, बंद हो जाता है। अब बंद हो जाने के बाद कई बार लगता है कि अरे यार मैंने तो सेव फाइल नहीं किया था, उतना काम चला गया। कई बार और क्या होता है, क्रैश करने के बाद दोबारा से ओपन करते हैं तो जो हमारा करंट सेव फाइल है ना वो ओपन ही नहीं होता, वो करप्ट हो जाता है। तो यहाँ पे सेफ साइड के लिए हम लोग सेव एज करेंगे कि अभी अगर मेरा मान लो वर्जन थ्री है, ये करप्ट कर गया है, तो हमने वर्जन टू भी तो सेव एज किया था पंद्रह मिनट पहले, तो ज़्यादा से ज़्यादा कितना फाइल जाएगा मेरा, पंद्रह मिनट का फाइल जाएगा। आराम से पंद्रह मिनट कोई दिक्कत नहीं है, तो पुराना फाइल उठा के उस पर दोबारा से काम कर सकते हैं। तो इसलिए सेव एज करना ज़रूरी है। हम हर पंद्रह मिनट पे, पंद्रह नहीं दस मिनट पे भी करो, पाँच मिनट पे करो, कोई इशू नहीं है, बट वैसा करने का। एक और चीज़ होता है, सिल्वेट जो है हमेशा बैकअप और ऑटो सेव भी बनाता रहता है। यहाँ पे देख सकते हो फाइल में जाकर यहाँ पे देख सकते हो ओपन बैकअप करके है। यहाँ पे देखो हमेशा यह दिख रहा है कि कितना बैकअप है, पर कई बार क्या होता है ना, जब करप्ट होता है फाइल ना, तो कई बार ये सारे बैकअप्स भी करप्ट हो जाते हैं। तो ध्यान यही रखना है, सेव एज करते रहना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।